तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गेहूँ के आटे का बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता, जिसे आप महीने भर के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, खस्ता और मज़ेदार ये बनता है। सुबह शाम की चाय के साथ खाना हो या फिर छोटी मोटी भूख में खाना हो या फिर बच्चों को देना हो, उसके लिए एकदम परफेक्ट है। तो आइए फिर ये मज़ेदार सा नाश्ता बनाना देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए देखिए मैं दो कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। आटा मैंने छान कर लिया है और इसके लिए ना आप कोई कटोरी या कप सेट कर लें, उसी से नाप कर सारी चीज़ें लें। आप ये मैदा से भी बना सकते हैं, लेकिन हम इसको हेल्दी वर्जन से बना रहे हैं तो गेहूँ के आटे से बनाएंगे। दो कप आटा मैंने परात में डाल लिया है। देखिए अब इसमें आधा कप बारीक वाली सूजी डालेंगे। आपके पास बारीक सूजी नहीं है, मोटी वाली है तो मिक्सर में चलाकर पीस लें, लेकिन बारीक सूजी डालें। सूजी से ना biscuit अच्छे क्रिस्पी और खस्ता बनेंगे। तो दो कप गेहूं के आटे में आधा कप सूजी डालें। दो चम्मच तिल डालेंगे। आपके पास तिल नहीं है तो स्किप कर दें। तिल से ना biscuit में अच्छा टेस्ट आएगा। फ्लेवर के लिए आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालें। आप इलायची का फ्लेवर लाइक नहीं करते तो आधा छोटा चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ डाल लें। अब ये मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, यानी नारियल बुरादा। तो इसमें से हम तीन चम्मच नारियल बुरादा डालेंगे। इससे ना biscuit में अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन ज़्यादा मत डालना। अगर ज़्यादा डाल देते हैं ना तो biscuit तलते समय फट सकते हैं। तो तीन चम्मच मैंने डेसिकेटेड कोकोनट डाल लिया है। एक चुटकी नमक डालेंगे, मीठा बैलेंस हो जाता है और biscuit खाने में और भी टेस्टी लगेंगे। तो एक चुटकी नमक ज़रूर डालें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। अब हम इसमें मोइन लगाएंगे। तो मोइन के लिए मैंने देसी घी लिया है चार चम्मच, और घी को ना हम आटे में अच्छे से लगाएंगे। पूरे आटे में मोइन अच्छे से लग जाना चाहिए। ऐसे क्रम्बल करते हुए आटे में मसलते हुए घी को हम लगाएंगे। जब हम biscuit वगैरह बनाते हैं ना तो उसमें घी का मोइन अच्छा रहता है, biscuit अच्छे खस्ता और टेस्टी बनते हैं। तो मोइन मैंने लगा दिया है आटे में अच्छे से देखिए। और अब हम इसको ना मुट्ठी बांध कर देखेंगे तो अच्छे से मुट्ठी बन रही है, मोइन परफेक्ट है। अगर मुट्ठी अच्छे से नहीं बन रही, ये बिखर रहा है, तो मोइन सही ही नहीं है। एक दो चम्मच घी और डाल लें, घी ऊपर नीचे हो सकता है। तो आटे में मोइन अच्छे से लग गया, इसको साइड में रख देंगे। अब हम दूसरा बाउल लेंगे और इसमें एक कप चीनी डालेंगे। जिस कप से नापकर आटा लिया था मैंने, उसी कप से नापकर चीनी ली है। दो कप आटे के लिए एक कप चीनी परफेक्ट है। फिर भी आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो एक दो चम्मच चीनी और डाल लें। आधा कप पानी लेंगे। एक कप चीनी के लिए आधा कप पानी लेना है और पानी की जगह ना आप दूध भी ले सकते हैं, लेकिन biscuit आप ज़्यादा दिन के लिए बना कर रख रहे हैं, एक डेढ़ महीने के लिए बना कर रख रहे हैं तो आप पानी डालें। पानी से ना इनकी सेल्फ लाइफ अच्छी हो जाती है। और यदि आप 10-15 दिन के लिए biscuit बना कर रख रहे हैं तो आप दूध डाल लें। चीनी में पानी डालने के बाद चीनी को ना घोलना नहीं है, हल्के हाथ से मिला लें। बस एक दो बार चीनी को ऊपर नीचे कर लें, यानी चीनी के ना पूरे दाने बराबर दिखाई देने चाहिए। तो ये देखिए चीनी को मैंने हल्के हाथ से एक दो बार ऊपर नीचे किया है, मिलाया है।
और चीनी के पूरे दाने बराबर दिखाई दे रहे हैं। अब हम मोइन लगा हुआ आटा लेंगे और ये चीनी वाला घोल डालते जाएंगे, आटा गूँथ लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा चीनी वाला घोल डालते जाएं, आटा गूँथ लेना है। ये आटा हमें थोड़ा सा सख्त रखना है, सॉफ्ट नहीं लगाना, थोड़ा सख्त आटा गूँथेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से हम ये जो biscuit बनाते हैं, हमारे biscuit बहुत ही टेस्टी बनते हैं। biscuit बनने के बाद उसके ऊपर जो चीनी दिखाई देती है, देखने में भी अच्छा लगते हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, क्रिस्पी लगते हैं। तो ये देखिए, चीनी वाला पूरा घोल मैंने डालकर आटा गूँथ लिया है। ऊपर से पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी और ये थोड़ा सख्त ही आटा गूँथा है मैंने। अब हम इसको रखेंगे नहीं, तुरंत इसके biscuit बना लेंगे। तो दो तीन भागों में डिवाइड कर लें और एक मोटी लोई बनाएं। पहले लड्डू की शेप में बना लें, फिर थोड़ा चपटा कर लें, लोई बनाएं। अब हम इसको बेल लेंगे। चकले पर थोड़ा सा ऑयल लगाएं और ये लोई रखेंगे। इसकी थिकनेस हमें थोड़ी मोटी रखनी है, ज़्यादा पतला नहीं बेलना। अब इसकी लंबी सीट बेल लेते हैं। बेलते समय किनारे फटेंगे, लेकिन किनारों को ना जोड़ते जाएं, फिर से बेलते जाएं और सीट को चकले के ऊपर से उठाना नहीं है, चकले को ही ऐसे घुमाते रहें। तो ये देखिए, अभी मैंने थोड़ा सा बेला है और इसके किनारे फट गए। किनारों को ऐसे जोड़ते जाएंगे और बेलते जाएंगे, बड़ी आसानी से बेल जाती है। ये लंबी सीट मैंने बेल ली, अब शेप में काट लेंगे। मेरे पास ये कटर है, इससे मैं शेप में काट रही हूँ। आपके पास इस तरह के कटर नहीं है तो आप कटोरी या गिलास से शेप में काट लें या फिर चाकू से शेप में काट लें। शेप में काटने के बाद ये जो एक्स्ट्रा आटा बच जाता है इसे निकालेंगे, इसकी लोई बनाएंगे, फिर से सीट बेल लेंगे। अलग डिफरेंट शेप में हम biscuit बनाते हैं तो बच्चों को ये काफ़ी पसंद आते हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं। इसी तरह से हम सीट बेलेंगे और biscuit काट लेंगे। तो थोड़े से biscuit हम शेप में काट कर रख लेते हैं और इनको तल लेंगे। तो ये देखिए, थोड़े से biscuit मैंने शेप में काट कर रख लिए हैं और चलते हैं गैस की तरफ इनको तलने के लिए। तेल गर्म होने के लिए रख दिया था मैंने। तेल मीडियम हाई गर्म होना चाहिए। अभी गैस की फ्लेम को मीडियम रखें। जैसे सारे biscuit डल जाते हैं गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। जितने कढ़ाई में आसानी से आ जाएं उतने कढ़ाई में डालें, ज़्यादा भरकर ना डालें। और biscuit तलने के लिए ना आप कोई फ्लैट वाली कढ़ाई लें। अब गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर biscuit को अच्छे से सिकने देंगे, अच्छा कलर आने देंगे। थोड़ी देर के लिए इनको बिल्कुल भी नहीं छूना है। जैसे लगे कि आपको इन पे कलर आ गया है, ये नीचे की साइड से थोड़े सिक गए हैं, फिर आप इनको पलट लें और थोड़ी थोड़ी देर बाद उलटते पलटते रहेंगे। इनको अच्छा सा क्रिस्पी कर लेंगे, इन पे अच्छा कलर आने देंगे। अभी इनमें क्रैक्स दिखाई दे रहे हैं ना, तो इससे हमारे biscuit बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, खस्ता बनते हैं, लेकिन ये तेल में टूटेंगे बिल्कुल भी नहीं। तो ये देखिए, इन पे अच्छा सा कलर आ गया है, कितना प्यारा कलर आया है। इनको निकाल लेंगे। लो फ्लेम पर मैंने इनको फ्राई किया है। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी इनको फ्राई नहीं करना, क्योंकि हाई फ्लेम पर अगर हम इनको तलते हैं तो ये बाहर से जल्दी से कलर आ जाता है, अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो इनको निकाल लिया, ऐसे ही बचे हुए biscuit हम शेप में कट करेंगे और इनको तल लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान है बनाना और आप एक बार बनाकर रख लें, महीनों तक खा सकते हैं। यदि आपके बच्चे भी biscuit खाने के शौकीन हैं तो आप इस तरह से biscuit बनाकर रखिए, आप खुद खाइए, बच्चों को दें, बहुत ही हेल्दी भी है, टेस्टी भी बनते हैं। ये दूसरे भी मैंने अच्छे से तल लिए हैं, कितना अच्छा कलर आ गया। और ये लीजिए हमारे गेहूं के आटे के बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी biscuit खाने के लिए तैयार है। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, खस्ता, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इनकी सेल्फ लाइफ भी अच्छी है। महीने डेढ़ महीने के लिए एक बार बनाकर रख लें। जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएं, एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख लें। सुबह शाम की चाय के साथ खाना हो, छोटी मोटी भूख में खाना हो या फिर बच्चों को देना हो, उसके लिए एकदम परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, आप भी आसान सी recipe को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। Recipe पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और आप मेरी वीडियो दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye and thanks for watching.